हेवास अब गाई समी मोहिता श्रोल यान और गज आज के वीडियो में बात करने वाल है हाउ टो लर्न ए न्यू डांस स्टाइल तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो गाई जिनरली तीन टाइपस के डांसर होते हैं और वो जो एक यूनिक डांस स्टाइल करते हैं टू और मोर डांस स्टाइल को फ्योज करके और इन तीने क्याटेगरी के डांसर में जो चीज कॉमन है वो यह कि वो किसी भी डांस स्टाइल को कैसे सीखे तो इस वीडियो में हम इसी के बार में बात करेंगे मैं आपको कुछ procedure बताऊंगा जिसे follow करके आप ये कर सकते हो and maybe वो procedure आपके लिए काफी ज़्यादा helpful हो सकते है तो चलिए इस वीडियो को इस टार्ट करते है तो गए इस वीडियो में मैं आपको अपने experience बताऊंगा right now I shifted to a new dance style named electro तो मैं किस तरीके से dance style को सीख रहा हूँ और किस तरीके से dance style को सीखूंगा मैं आपको वही process वही steps बताऊंगा जिसे आप भी यूज कर सकते हो और किसी भी new dance style को सीख सकते हो so again जो first step है वो है figure out everything जिसका simple मतलब है कि सारी चीजों का अच्छे से समझना और analyze करना इसमें आपको ये चीजे समझनी है कि आप कौनसा dance style सीखना चाते हो और आपकी dancing की level कौनसी आप कौनसे level की dancing कर रहे हो और आपको ये भी समझना होगा कि आप वो dance style क्यों सीखना चाते हो क्योंकि जब तक आपके पास why नहीं होगा आपके पास why का answer नहीं होगा आप किसी भी field में कभी भी किसी भी चीज़ को लेकर achieve कुछ नहीं कर पाओगे इसलिए आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि आपको dance style क्यों सीखना चाते हो तो आपको सबसे पहले ये सारी चीज़े figure out करने होगे और इन चीजों को अच्छे से समझना होगा किसी भी dance style को सीखने से पहले और जो second step है वो है get info आपको उस dance style के बारे में information collect करनी है जैसे उस dance style का knowledge कि वह dance style क्या है उसकी origin क्या है उसकी history क्या है साथी साथ जो भी senior dancer है जो उन dance style को कर रहे है आप उनसे भी पूछ सकते हो and I am sure कि वह आपकी help जरूर करेगे cause every artist want to share his knowledge with the community तो आप उनसे भी पूछ सकते हो या फिर आप इंटरनेट का भी यूज कर सकते हो आपके लिए जो second step होगा वो यह होगा वो होगा information gather करना अपने dance style के बारे में जो भी dance style आप सीखना चाहते हो और जो third step है वो है find sources आपको इस dance style को सीखने के लिए sources find करने होगे कि आपको इस dance style को कहा से सीख सकते हो आप YouTube से सीख सकते हो या फिर different internet portal से सीख सकते हो इसके लिए आप different channel को आपको विजिट करना होगा उसे filter करना होगा different website को आपको विजिट करके उसे filter करना होगा और यह समझना होगा कि आप कहा से इस dance style को सीख सकते हो या फिर आप real sources भी use कर सकते हो जैसे आप किसी dance class में जाके सीख सकते हो किसी dance academy में जाके सीख सकते हो या फिर किसी dancer से personal training ले सकते हो आपको बस एक बात का या पर ध्यान लगना है कि आप जहां से भी सीखो आपकी यह ट्राइ करो कि आप basic से सीखो dance style को तभी आप अच्छे से सीख पाओगे और उस dance style में grow कर पाओगे एंड कर जो fourth step है वो यह कि find out who is you doing इसका simple यह मतलब है कि आपको find out करना है कि कौनसे dancer इस dance style को कर रहे है इंडिया में आपके state में आपके region में आपको dance style को find out करना है उनसे contact करना है उनसे बाते करनी है उनके साथ cipher करना है उनके साथ lab experiment करने है उनसे सीखना है उनने follow करना उनके videos देख के आपको सीखना है इससे यह होगा कि आप समझ पाओगे कि exactly this dance style को करते कैसे इस dance style को कैसे execute करना है तो यह सारा कुछ आप एक dancer को follow करके कर सकते हो तो आपके लिए जो fourth step होगा वो यह होगा कि आपको find out करना है कि कौन से dancer इस dance style को कर रहा है और उसे follow करना है इन some case ऐसा भी हो सकते है कि कुछ dance style ऐसे होते हैं जो इंडिया में बहुत कम लोग कर रहे होते हैं लेकिन उस dance style के भी बहुत सारे dancer रोचे जो worldwide उस dance style को कर रहे होते हैं तो आप उन्हें भी follow कर सकते हो उनसे भी सीख सकते हो उनके videos देख सकते हो और वहां से भी आप इन चीज़ों को समझ सकते हो आपको उन dance style को सीखने के लिए जो उन dance style को वो dancer कर रहे हैं उनके workshop अटेंड करने हैं मैंने इसे last में इसलिए रखा है क्योंकि workshop में आपको कभी भी कोई scratch से नहीं सिखाता है उसके लिए आपको पहले खुद से train होना पड़ता है तब आप अच्छे से catch कर पाओगे तो at last लिए आपको यही करना है कि आपको different walks आप पर train करना है उस dance style को लेके खौज आप तभी उनके steps के essence समझ पाओगे उसे अच्छे से सीख पाओगे और execute कर पाओगे और आपको एक vibe भी मिलेगे एक group भी मिलेगे उस dance style को कैसे करना है उसके लिए तो कैज यह थे वो 5 steps जिसे यूज करके आप किसी भी new dance style को सीख सकते हो मेरे according मेरे को personally यह काफी जादा helpful होता है यह steps किसी भी new dance style को सीखने के लिए and I hope आपके लिए भी यह helpful रहे और अगर आपके पास कोई और option किसी भी new dance style को सीखने के लिए तो let me know in the comment 6 न जिससे जो भी dancer इस video को देखेगा उनकी और ज्यादा help हो पाएगी तो कैज आई I hope आपको यह video पसंद आयो अगर आपको यह video पसंद आयो इससे कुछ आपको सीखने को मिलाओ तो please video को like करें और इस video को अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आया है तो must check this channel यह channel एक dancer के लिए काफी जादा beneficial हो सकता है तो guys मैं मिलता हूँ आपको आपको यह video में तब तक के लिए keep dancing, keep eye stroking